radha krishna की कहानी के आज रात के एपिसोड की शुरुआत होगी शंखचूर्ण के साथ, जो Tulsi को ये कहता हुआ नजर आएगा कि चलिए अब मैं आपको अपना साम्राज्य दिखाने चलता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ कि अब तक मैंने आपके प्रेम से क्या कुछ अर्जित किया है। Tulsi भी बहुत एक्साइटेड और खुश हो जाती हैं और कहती हैं कि ठीक है, मैं अभी आई। उधर दिखाया जाएगा कि जैसे ही श्री कृष्ण को सोच रहे होते हैं, अपने असली अवतार में उनकी बांसुरी के जो घुंघरू हैं वो छनकने लगते हैं और उधर नदी के पास बैठकर राधा रानी कृष्ण को याद कर रही होती हैं। तभी श्री कृष्ण अपनी छवि पानी में दिखाते हैं, जिसे देखकर राधा कहती हैं कि अच्छा, बहुत ही आनंद आ रहा है ना तुम्हें। Tulsi तुम्हारे प्रेम में सुध बुध खोती जा रही है और तुम ये अवॉइड करके, मतलब ये पायल बसती जा रही है और तुम हो कि मुझे भूले पड़े हो, प्रेम रास करे जा रहे हो। मैं जानती हूँ मैंने ही तुम्हें खुद वहाँ पर भेजा था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि तुम मुझे पूर्ण तरह भूल ही जाओ। तुमने क्या मुझे एक बार भी याद नहीं किया? परंतु मैं तुम्हें नहीं भूली हूँ। मेरे वहाँ ना होने से क्या तुम्हें कोई भी असर नहीं पड़ता? मेरा बिल्कुल भी ध्यान नहीं है तुमको। आखिर तुम इतने दुष्ट क्यों हो कृष्ण? और श्री कृष्ण राधा की बात सुनकर मन ही मन हंसते रहते हैं और कुछ कहते नहीं हैं। दूसरे ही पल जैसे ही श्री कृष्ण की छवि पानी से ओझल होगी, यहाँ पर राधा कहती हैं कि भले ही तुम मुझे भूल गए हो, किंतु मैं नहीं भूली हूँ और ना ही तुम्हें छोड़ूंगी। तुम्हें अच्छा प्रसाद मिलेगा तुम्हारे प्रेम पुजारी बनने का। उधर दिखाया जाएगा कि शंखचूर्ण Tulsi को राज्य का भ्रमण करवाते हुए और हर तरफ लोग चिल्ला रहे होते हैं, हर तरफ त्राही माम त्राही माम हो रहा होता है और किसी के ऊपर गर्म पानी उड़ेला जाता है तो किसी को कोड़े तो किसी को ज़मीन पर घसीटा जाता है। ये सब देखकर Tulsi को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। शंखचूड़ के पैरों में दो लोग आकर के गिरते हैं और कहते हैं कि स्वामी, आपने हमसे हमारी धरा छीन ली, लेकिन आप अब हमें मारिए मत, हम अपने परिवार को लेकर के यहाँ से चले जाएंगे, हमें मुक्त कर दीजिए, हमें मुक्त कर दीजिए। Tulsi जैसे ये सब देखती हैं उन्हें बहुत ही ज़्यादा क्रूर नज़र आता है ये सब। तभी सैनिक उन पर बहुत ज़्यादा अत्याचार करते हैं, जिसे देखकर Tulsi कहती हैं कि आर्य, ये लोग कौन हैं, ये बंदी क्यों हैं? पूरा नगर ऐसा लग रहा है जैसे शमशान बन गया हो। और श्री कृष्ण जो अपने वास्तविक रूप में Tulsi से एक कदम पीछे चल रहे होते हैं, वो Tulsi को पीछे से शंखचूड़ बनकर ये समझाते हैं कि ये युद्ध है और ये युद्ध का परिणाम है। यही होता है, नगर शमशान बन जाते हैं और नगरवासी राख बन जाते हैं। यही युद्ध का नियम है और ऐसा ही होता है युद्ध के बाद का मंजर, जिसे देखकर वो बहुत ज़्यादा घबरा जाती हैं। यहाँ पर Tulsi माता कहती हैं कि पता तो था मुझे कि युद्ध ऐसा होता है, लेकिन मैंने कभी देखा नहीं था कि उसके बाद क्या होता है। कृष्ण कहते हैं तुम रो क्यों रही हो, ये सब तो मैंने किया है, तुम्हें तो मुझ पर गर्व होना चाहिए, तुम्हारी प्रेम की शक्ति से ही तो मैंने ये सब कुछ अर्जित किया है, तुम्हें तो मुझे देखकर गर्व करना चाहिए। Tulsi कहती हैं कि मैं अब और नहीं देखना चाहती। कृष्ण कहते हैं कि नहीं नहीं, अभी तो बहुत कुछ दिखाना शेष है। तुलसी बहुत रोती हैं और कहती हैं कि मैं अब थक गई हूँ, मुझे और भ्रमण नहीं करना। कृष्ण कहते हैं कि कभी सोचा नहीं था कि तुम मेरे अर्जित किए हुए स्थानों को देखना भी पसंद नहीं करोगी। यहाँ पर तुलसी कहती हैं कि मैंने भी कभी नहीं सोचा था कि ये युद्ध का परिणाम होता है, और वो कहती हैं कि प्लीज़ मुझे यहाँ से आके लेकर चलो। उधर दिखाया जाएगा कि सूर्यलोक में युद्ध चल रहा होता है घमासान, जहां पर शंखचूड़ देवताओं को परेशान करता है और जैसे ही वो आक्रमण करता है उसकी जो शक्ति है वो क्षीण हो जाती है। वो बहुत ही ज़्यादा हैरान होता है और कहता है कि अरे ये क्या हो रहा है, मेरी शक्तियाँ क्षीण क्यों हो रही हैं। उधर दिखाया जाएगा कि तुलसी जो देवी हैं वो घर पर आ जाती हैं और वो कहती हैं कि मेरे प्रेम की शक्ति ऐसे विनाश कैसे कर सकती है, मैंने कभी नहीं सोचा था। मैं उनसे प्रेम करती हूँ, किंतु उनसे कैसे कहूँ कि उनके कर्म मुझे भा नहीं रहे हैं। उधर राधा की एंट्री हो जाएगी असुर लोक में। असुर लोक के जो पहरेदार होते हैं वो राधा को देखकर रोकते हैं। यहाँ पर आपको राधा के एकदम डिफरेंट अवतार देखने के लिए मिलने वाला है, जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत तो होगा लेकिन काफ़ी ज़्यादा नया भी होगा। जैसे ही द्वार पाल रोकते हैं यहाँ पर असुर लोक के, वो कहते हैं कि तुम कौन हो और अंदर जाने का अपना वजह बताओ, तुम क्यों अंदर जाना चाहती हो। तो राधा बड़ी ही अलग से एक्सेंट में कहती हैं कि मैं शंखचूड़ जी से मिलने आई हूँ, उनके लिए मैं भेंट लेकर आई हूँ। सैनिक कहते हैं कि क्या तुम उन्हें जानती हो, क्या तुम उनसे परिचित हो? तो वो कहती है कि हाँ, मैं अच्छी तरीके से उन्हें जानती हूँ, तुम जाकर के उनसे कह दो कि माधवी आई है, वो भागे चले आएंगे। सैनिक ये संदेश लेकर के जैसे ही जाता है शंखचूड़ यानी कि जो श्री कृष्ण होते हैं उनके पास, वो कहते हैं कि आपसे मिलने के लिए कोई माधवी आई हैं, क्या मैं उन्हें अंदर भेज दूं? तो कृष्ण मन ही मन मुस्काते हैं और कहते हैं कि हाँ, उन्हें भेज दो और उन्हें द्वार में, द्वार सभा में इंतज़ार करने के लिए कह दो। उधर दिखाया जाएगा कि राधा पहुंच जाती हैं शंखचूड़ के महल में, जहां पर वो देखती हैं इधर उधर और कहती हैं कि कृष्ण आखिर तुम कहाँ हो, मैं तुम्हारी एक झलक देखने के लिए इतनी दूर तक चली आई और तुम मुझसे छल कर रहे हो, तुम अवश्य इधर कहीं ही हो। और श्री कृष्ण यहाँ पर सब कुछ छुपछाप करके राधा को देख रहे होते हैं, उनके सारी एक्टिविटी देख रहे होते हैं और अपने आप हंस भी रहे होते हैं। राधा को बार बार लगता है कि कृष्ण यहाँ पर हैं, यहाँ पर हैं, तभी उनकी नज़र सिंहासन पर पड़ती है। राधा कहती है कि ठीक है, तुम मत आओ मेरे सामने, मुझे भी पता है कि अब मैं तुम्हें कैसे पहचानूंगी। राधा जाती हैं और शंखचूड़ के सिंहासन के ऊपर खड़ी हो जाती हैं और वहां से देखती हैं कि आखिर कृष्ण है कहाँ। जैसे ही राधा इधर उधर देखती हैं वहां पर शंखचूड़ आ जाते हैं असल में और राधा पर बहुत तेज चिल्लाते हैं और कहते हैं कि तुम्हारा दुस्साहस कैसे हुआ मेरे सिंहासन का अपमान करने का, आखिर तुम यहाँ कर क्या रही हो। राधा जैसे ही कहती हैं कि अरे लेकिन मुझसे मेरी बात तो सुनिए, तभी यहाँ पर शंखचूड़ कहते हैं माधवी मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम ऐसा करोगी। और राधा यहाँ समझ जाती हैं कि यही कृष्ण है। राधा बहुत ज़्यादा खुश होती हैं और कहती हैं कि अच्छा ठीक है, मैंने माना कि तुम अपना भेष बदल सकते हो, लेकिन तुम भेष बदल के राधा को भ्रम में नहीं डाल सकते। और ये सुनकर कृष्ण खुश हो जाते हैं और वो अपने असली अवतार में आ जाते हैं। इधर दिखाया जाएगा कि radha krishna आपस में बात कर रहे होते हैं, जहाँ पर tulsi अपनी बात से परेशान होकर के शंखचूड़ से मिलने के लिए अपने कक्ष से प्रस्थान करती हैं। और यहाँ पर कृष्ण कहते हैं राधा से कि क्या बात है, तुमने तो मुझे प्रसन्न ही कर दिया। यहाँ पर राधा कहती हैं कि हाँ, मैं तुम्हारे लिए एक उपहार लाई हूँ, लेकिन वो तुम्हारे लिए नहीं है, वो उसके लिए है जिसके प्यार में तुम पागल हुए जा रहे हो। राधा की ये बात सुनकर कृष्ण कहते हैं कि अच्छा, यहाँ पर प्यारी सी नोकझोंक आपको नजर आएगी, जहाँ पर राधा के लिए जो जेलेसी है, मतलब राधा के मन में जो कृष्ण के लिए जेलेसी है वो भी आपको नजर आएगी। अब यहाँ पर राधा कहेंगी कि बस मेरा काम हो गया, मैं तुम्हें देखने आई थी, अब मैं जा रही हूँ। जैसे ही राधा जाती हैं, श्री कृष्ण उनका हाथ पकड़ लेते हैं और कहते हैं कि हर बार मैं किसी श्राप में फंसा हुआ नहीं हूँ राधा कि तुम्हें हर बार अपने आप से दूर जाने दूँ, ऐसा अब नहीं होगा। राधा कहती हैं कि छोड़ो कृष्ण, मेरा हाथ छोड़ो। तभी वहाँ पर tulsi आ जाती हैं और राधा को देखकर पूछती हैं आप कौन? शंखचूड़ कहते हैं कि ये माधुरी है। कोई भी युद्ध के बाद हमें देख रखाव के लिए कोई दासी चाहिए होती है तो ये हमेशा से मेरी सहायता करती है, इसने अनेक युद्धों में मेरा साथ दिया है, ये माधवी है और माधवी तुम्हारे लिए एक उपहार लेकर आई है। इसने मेरी सहायता इतनी की है कि मैं तुम्हें इसकी प्रशंसा में सच बता भी नहीं सकता। राधा को ये देखकर कि वो इनकी अतिथि हैं शंखचूड़ की, tulsi बहुत ज़्यादा खुश हो जाती हैं और कहती हैं कि अच्छा, आप मेरे लिए उपहार लाई हैं, क्या लाई हैं? राधा दिखाती हैं हार, कृष्ण उनके हाथ से लेकर के चले जाते हैं माधव, अ, tulsi के पीछे और कहते हैं कि तनिक मैं भी तो देखूं ये हार तुम पर कैसा लगता है tulsi. और पीछे से राधा को जाकर के चढ़ाने लगते हैं और अपने हाथों से tulsi को हार पहनाते हैं। गुस्से में राधा कहती है कि अब हमारा काम हो गया, हम जा रहे हैं, हमें आज्ञा दीजिए। कृष्ण कहते हैं tulsi के कि ये तुम्हारे लिए इतनी सुंदर भेंट लाई है और तुम इसे ऐसे ही जाने दोगी? यहाँ पर कहती है tulsi कि नहीं नहीं, मैं ऐसे जाने नहीं दूंगी, मुझे भी तो आपके सत्कार का अवसर मिलना चाहिए। और राधा का हाथ पकड़ कर ले जाती है। कृष्ण इशारे, इशारे से राधा को छेड़ते हैं और कहते हैं कि अब मज़ा आएगा तुम्हें राधा। उधर दिखाया जाएगा कि असुर यहाँ पर मर रहे होते हैं और शंखचूड़ बहुत परेशान होता है और वो कहता है कि कुछ ना कुछ विचित्र ज़रूर है और इसका संबंध होना हो tulsi से ज़रूर है। और वो अपने असुर लीडर से कहते हैं कि तुम थोड़ी देर मोर्चा संभालो, मैं tulsi से मिलने जा रहा हूँ। उधर दिखाया जाएगा कि tulsi अपने प्यार और अपनी जो वो देख कर आई थी ब्रह्मांड में वो सब कुछ राधा के साथ शेयर कर रही होती है, जिसके बाद राधा उनकी प्रेम की परिभाषा को सही करती है और उनके मन में जो भी दुविधा होती है उसे दूर करती है। ये देखकर कृष्ण बहुत खुश होते हैं और यही हो जाएगा रात के एपिसोड का एंड।